Mr. Singh Productions ते गुर्बानी केड़तन ताड़ी वारा कथा कविशरी वारा लाइव केड़तन देखन लई होने सब्सक्राइब करो अते बैल दी कांटी वजोना ना पुलना वालिय को लालम शबद गुरू सत गुरू सिरी गुरू गरीब नुवाज मजस्मा आपे हयात सर्वरे काईनात साहिप श्री गुरू गरंसा माराई दी मुकद्दस पुइत्तर गोद्दे विच जुड़ बैठे अजीज हाजरी आओ सब्तों पहलना गुरू देपाशा दी बक्षिश मुकद्दस फते बलंद करिये इस्तकार सायत अखनाजी वाह गुरू जी का खालसा व के कसान संगर्ष दे दौरान शहीद होए कसान प्रामा दी याद दे विच गुरू साब दी हजूरी दे विच अरदास कीती जावे के प्रमात्मा उनना बिच्छडियां होई आत्मा नो अपने चर्ना दे विच नवास बक्षिश करे ते जिड़े वीर इस संगर्ष दे वि के संगर्ष नू समझना बहुत जरूरी है दो नुक्ते तो हड़े सामने ने जेकर असी उनना नुक्तियां नू समझ जावागे ता फिर मिनू लगदा जड़ा हर गड़ी दे पिच्छी असी लेक के स्टिकर लाले आना नो फार्मर नो फूड ओधी एहमियत की है ओधी व् पनदा है ओधा बरतांत की सिरजय जंदा है ओधो गला नो समझना बड़ा जरूरी है केवल पंजाब दे लोग ही खेती नहीं कर दे हिंदोस्तान दे विच बहु सारा इलाका जिरायत दे अदीन है बहु सारे लोग खेती कर दे ने पर प्रती परिवार जरायती खेतर के एक प्रवार दे कोल किन्नी जमीन है ओव सब तो कट भी पंजाब दे कोल है होर जड़े पंजाब तो बार ले सुबे ने उनना दे कोल जमीना जादा ने पर ओधे बावजूद जिनना कोल जरायती रकवा काट है जरायती खेतर काट है जमीनी मलकियत काट है ओधे बावजूद संगर्षदे विच सबतो वद ओ लोक अगे ने उन्हें इस कारण नुटे समझना पवेगा न कि जिनना कुल वद जमीना ने जिनना कुल वद जरायती खेते रहे जिनना दे कुल वद आमदन दे सुरोत ने ओ इस संगर्षदे विच ओ सूब अगे नी आई पंजाब दा किसान अगे आया है एस नुट समझना एस करके जरूरी होंदा है कि बार बार कीते जारे जिड़े एक कौमियत दे नाल वसाकात होंदेने उत हनु किते ना किते संगर्षदे वास्ते मजबूर करदेने क्योंकि पंजाब दे नाल जदो अरंब तोई मैं 1947 तो थोड़ी जीता नुट पेट पूमी दास्तमा जदो स्टेट्स दी वांड होई है सुबे बने ने ओस समय मी तामिला नुँ तामिलाडू लैन वास्ते उडिया लोका नुँ उडिसा लैन वास्ते असामिज नुँ असाम लैन वास्ते संगर्श नी करना पया पंजाबी सुबे दे वास्ते पंजाब नु संगर्श करना पया और किसे सुबे नु कोई स्रगल नी करना पया उस्तो बाद जरायती खेतर दे विचे पाणियां दी गालाई ते पंजाब दा पाणी जदो के जड़े दुनिया दे कनून ने दुनिया दे विच्वी पाणी दे चगड़े हुंदे ने एक देश तो दुझे देश देश दे विचे द्रयामा दा वहन जन जन दा है जिस तरह साड़ा हरी के तो पाकस्तान जन दा है देशां दे विच्वी चगड़े हुंदे ने पाणी दो हुण चीन ने ब्राम पुत्तर नदी दे उपर एक बन मार लिया है चगड़े दा कारण बन गया, लडाई दा कारण बन गया दो देशां दे विच्वी चगड़े हुंदे ने पर उन्ना चगड़िया नून बेड़न दे वास्ते एक कनून है अंतराश्ट्री पद्दर दे उपर रिपेरियन ला रिपेरियन कनून ओदे विच हुन्दा है कि जेस सूबे दे विच दरवाया व्यार रिया हुन्दा है हड़ आजावे ते नुकसान वी ओस सूबे नू सहना पहिंदा है एस करके पहला अधिकार ओस सूबे दा हुन्दा जड़ा रिपेरियन स्टेट हुन्दा है पहला अधिकार उस दा हुन्दा है ओ दी जिन्नी पाणी दी जिरूरत है ओसनू पूरा कारंतों बाद दुज्जे सुबे नू पाणी दिता जा सकता है पर होन की होया है कि जिन्ने जरायती खेतर दे वास्ते जिन्ने क्यूसिक लीटर पाणी दी सानू लोड सी ओसनू अनदेख्या करके जा मैं कह लमा के दुनिया दे जिन्ने मी पाणी दे वास्ते बढ़े होए कनून ने अंतर राश्ट्री पद्दर दे उपर जिन्ना दे नालकदी नर्मदा और कवेरी दा मसला हाल होया सी यही मसला सी जेकर ओही पाणी दा मसला दखन दे विच होवे ते पारती हुकूमद्या नीतिया होरने ओही मसला पंजाब दा होवे ते नीतिया होरने ऐ सारे वसाकात ने के जिन्नी पाणी दी सानू जरूरत है मैं तानू अमरसार चा बैठी हो तानू एक होर गाल दास तमा शायद तुसी ना पड़ी होए 1902 दे विच डॉक्टर गंडा सिंग ने जोद सिंग अबनांदन गरंथ शाप्या और ओस गरंथ दे विच एक आर्टिकल सी सरदार ग्यान सिंग राडे वाला दा ते ओस आर्टिकल दा टाइटल सी पंजाब दा संचाई प्रबांद है 1902 दे विच पब्रिश होया ऐसी मेरी लाइबरी रिचो दा एक खरड़ा प्या होया है ओदे विच ओ कहिंदे ने के पहली ट्यूबल राई संचाई स्कीम जड़ी है और 1911 दे विच अंगरेज़ा ने अम्रेसार च शुरू कीती ते 1906 दे विच बांद कार देती 1911 च शुरू कीती और 1906 च बांद कार देती कारण ना लेके कारण पता की सी कारण ऐसी के जड़ा जमीन चो कड़े आ जा रहा पाणी है ओपीन दे वास्ते वदिया है पर जरायती खेत्तर दे वास्ते पहल नेरी पाणी नुदिती जावे क्योंके नेरी पाणी दे विच पहाडा तो कई तरां दे खनिज दे मिनरल्स आउंदे ने जमीन दे वास्ते ट्यूबल दे पाणी नलो नेरी पाणी चंगा है अंग्रेजा ने ए स्कीम 1906 दे विच बंद कर देती अठताली दे विच फिर इंडियन गौर्णमेंट ने शुरू कीती थे 1960 तक केवल पंजाब देच 11,000 कोश ट्यूबल सी आज गिंटी लखां दे विच चली गिया सो एजेडे बार-بार होए विच अथी ईनने किते न किते इस गलते मजबूर गर देता और औसदे वास्ते पंजाब ही संग Черषदे वास्ते क्यों त्यार होया विचश का तन्यत हड़नमेंगार ने गाल कर देती है पंजाब दी एक समाजिक सांज है आपस देविच उस सांच दा मुड़ गुर्नानिक साब ने बने है जेड़ी उस सांच जरायती खेतर तो अरंब होंदी है जी दे विच उपच्छ दे जिंस दा समाज दे विच हसाब नी मंगया जान दा अथ उसी सारे ज़्यादा तर पिंडा दे रहन वाले हैं एक कारदे विच साग बने होँए जा साग कोई लेके आवे खेता था विचो दुझे का नू मुल थोड़ा देता है एक कारदे ने कमाद बीजया गन्ये बीजया तुछ उसी गन्यादा पोट या लेलो ता नू को मुल थोड़ा मंगदा ता ने को ट्राली जा रही ने बच्चे विचों खेच लएंदेने गन्ने मुल थोड़ा बेचे जान देने जराइती खेतर दे विच जेडियां इस साडियां सांजां सी इनन दी नी गुर्णानक सावदे फल्सफे ने रख दी ती सी जित्ते ऐसी समय दे सी के बेशा के खेती एक कर रहे है न ते सांज सारे समाज दी बढ़ी होई है और उच्छुरू के में होई इतहास ता एक सुरोत है परचियां इतहास दे विच परीचे तो पाव परचियां बढ़े है ओदे विच एक बहुत प्यारा विख्यान गुर्नानक सावदा ओस समय दा जो उकरतार पर खेती कर रहे सी ओस विख्यान दे विच जिकर की है ओदे विच है के गुर्नानक सावद शाम नो अपने खेता नो जा रहे ने ते की वेखदे ने के दो असी मजजे वाले बोल केदने ने, दो अबे वाले टेरी केदने ने, अनास दियां दो टेरी लगी यां ने, ते गुर्णानिक सा वेखदे ने के एक किसान, वो दे असी बाल्टे के ने, वो बठल केदने, वो बाल्टे पर दाय, ते दुझी टेरी सोटते हैं और कुदरतन एमें दा वरतारा शामनु वाप्रया होवे ता साधी मान सिकता चा पहला शब्द हुंदा चोरी कि ए बंदा दुज्जे दा अनास चोरी करके आपने ते सोट रहे हैं पाथ्षा रुग गे स्वाल किता सिखाएं की कर रहे हैं कुछ नहीं पाथ्षा यह जड़ा टेर है मेरा है जिस टेर ते सोट रहे हैं ओ मेरे प्रादा है मेरे कार अउलाद कोई नहीं ओधे दो बच्चे ने कबीलदारी है खर्च जादा है जे कर मैं उन्हों खराद दे वंगो दसके देवागा ते ओ अपने आपनों हीना मसूस करेगा ते मैं सोच्या कि ओ कार रोटी खान गया है क्यों ना मैं ओधे टेर दे उपर अपने टेर तो कुछ सोट दे मां पाथ्षा खोश होए कि साच मुछ ए गलता है सिखीदा असर ता एही है ना कि देना है वखावा नहीं करना प्रानु दित्ता जा रहे है एही काल गुरु गोबन सिंग मारा रा को दान दियो इन्ही को पलो अब और को दान लागत नीको पहला आपने आले दो आले दा पला फिर जाओ समाई दे विच जिन्ना मर्जी एंजियो बना के समाज सेवा करो पर जे गवांडी पुखा मार रहे है प्रा पुखा मार रहे है ते बार जाके लंगर लाई जाई जा हुण गुर्णानक साlessness परसान होई के किते ना किते जेडा वंड के शकन दा अमल सी उब देखन देविच ते आ रह até न शामन्यों जदो होल हने रापए गया हुण गुरू साव खेता अचे वापस आरे निए पहिला जा रहे सी हुण वापस आरे निए जो तो वापस आ रहे थे वेक्षिया की होण दुज्जा परा आया ते ओ अपने टेर तो भडेपरा आदे टेर ते सोठरे आते पाथच्छा रुग गे कें लूड तो की कर रहे है कें दा पाथच्छा मैं छोटा हां ए अनास्ता टेर मेरे भडेपरा दायै मेरे बच्चे ने ते ओस मेरी समस्या नू ते मेरी कबीलदार नी नू समीदे हुए जिनने भी रिष्टेदार ने वह डेपरा आदेकार जन्दे ने ते ओधा खर्च जादा हो जन्दा है मैं छोटा मां वो मेरे को मांगे नहीं लवेगा ते मैं सोचया के ओधे टेरते सोट देवा एह सिख्खी देना भी वखावा भी नी करना एस अड़ा गुर्सिख्खी जीवन जाजदा एहम अंग है दूसरी गल है के एस गर्ष पंजाब ने ही मोरी होके क्यों लड़िया ओदे विच टाड़े अठारवी सदी दे विच इतहास दिया व्याख्यमा पंजाने के जमीन दी जंग लाड़ ही ओ सकदा है जिस दी जबीर जीवन दी है अदरवाइस जे तहड़े कुल ओ आत्म कताती नहीं हैगा जेड़ा तहड़ा जमीन दे नाल मो नू समझ सके जमीन दे नाल रिष्टे नू समझ सके जेड़ा किरत ते करता ते कसानी नू समझ सके के करांटी एदे चो पैदा कीती जा सकती है ये तेन चीजों तो बिना हो नहीं सकता किरते करनी करते दी रजाच करनी ते करते दे हुक्मनों मन्द्या करांती दे राते तुरना एक करता किरते करांती नो पंजाब दे सब्वे आचार जो तुसी वाख करके नहीं वेख सकते एस सब तो एहम गल है सो एसे करके ही पंजाब एस संगर्ष्दे विच अग्य है इससे करके ही शहारता हुई याने नहीं ते आम मनुख की करदा है ओ जिवना चांदा है पर ओ मरना नहीं चांदा है हर कोई कुदरतन कबीर साब ने बड़ा सुना फरमान देता है जेह मरने सब जगत रास्या जेस मौत तों सारा संसार डर्दा है सो मरना गुर शब्द परगासया अब कैसे मरू मरन मन मान्या मर मर जाते जिन राम ना जान्या मरनो मरन कह सब कोई सहजे मरे अमर होय सोई कह कबीर मन पया अनंदा गयो परम रहे उपरम अनंदा गुरू पाज़ा ने सिख नू एग अल समझा दिती है सड़ा मार्ग प्यारदा है पर शर्त पाशा ने समझावी दिती है कि बेशक प्यारदा मार्ग है पर एस प्रेम दे मार्ग दे उपर जातो प्रेम खिलन का चाओ सिर्तर तली गली मेरी आओ सो जे ए गली जमीन है ते सिर्तली ते तर ना सड़ी जमीर है गली ते जमीन ते होवेगी उस जमीन ते खेड प्यार दी खेड नहीं है पर तुसी खेड तां सक देओ जे कर साधी जमीर जिऊंदी है ऐमद शाह अबदाली पाणी पदे मैदान दे विच मरट्यादा एकवरी लाक तोड़िया उस्तो बाद मरट्य एमद शाह अबदाली दे गिसेर नहीं चुक सके एमद शाह अबदाली तो पहलना नादर शाह अपनी मौत तो पहलना तकरीबन स्तारा सो ठत्ती उन्ताली दे विच इतो अमरसर दे लागों दी लंगदा सराय मान तकातों लहौर रुके है लहौर जाके जखरिया खान उसने एक स्वाल कीता सी वो स्वाल ओही है जीदा जवाब अज कसानी संगा रषदे विचे साड़ी पून कादा पहा है वो स्वाल पता की सी वो स्वाल सी के सिख कौन ने क्योंके नादर्शा दा एक को हिंदोस्तान ते हमला हुआ है ते उन्हों ही सिखां दी जुद नीती दा समना करना पहाँ पहली वरी किसे वड़े वदेशी हमला वात हूँ नादर्शा ने हुँ नादर्शा जखरिया खान ने एक स्वाल कर दा कि हनदा क्योंने कि लिए गुर्नानक देसिक कि हनदा मुर्षिद्द्द्द्द्द्द्द्ध गुर्ज केड़ एक Всथ उनका वली पहुए उए इनको आपे हयात दीऊ है कि हनदा खान दे कीने कि हनदा कहाते ए जगला जपते भी लें देने केंदा फिर भी इनना दे अनाज दा कोई ता सादन हुवेगा केंदा ओस सादन दा नहीं पता खान दे की ने एता किसे नहीं वेख्या नी खान दे केमे ने ते नुए दास देने केंदा केमे खान देने केंदा दुशमंच किरे हुंदेने आसे पासे दुश्मन होंदा है लंगर त्यार कर देने फिर नगारा वज़ोंदेने ते फिर उच्ची अवाज केंदेने पूखा देत अवाजा कोई आओ तेग द्यार कुर होई कि जे कोई साड़ी अवाज सुन रहे है ते साड़े लंगर दे विच आजावे साड़ी देग त्यार होगी है नादर्शाह मुस्कराया हस्या कि इन्दा बड़ी वक्री जी कौम है जे तुसी ओदे परिशियन वर्डिंग नो वेखोता उत तो लगता कमली जी कि इन्दा बड़ी कमली जी कौम है दुश्मन नो वाज मारनी आके रोटी खाला कि इन्दा जे दुश्मन आजावे कि इन्दा आजावे कि इन्दा जे दुश्मन भी लंगर चे बैजावे कि इन्दा बैजावे हमला नहीं कर दे कि इन्दा जे दुश्मन भी सारा लंगर शाकल लवे इना दे खान ते कोश भी ना बचे कि इन्दा फिर भी अपने गुरू दगे रदास पता की कर देने बचे तो दाना आप खले हैं नहीं तो लंगर मस्त बते हैं कि जब बचे आसी दाना ते पात्षा सी मूच पाला नहीं ते लंगर मस्त आना हो गया कि इन्दा फिर भी इन्ने अनांदे विचने फिर भी इन्ने खुशी दे विचने ते फिर उन्ने एक शबद के है जित्व तानू अबदाली दे दित्ते सिंगाने जवाब भी समझ लगेगी नादर्शा दे लास्ट वर्डिंग एस तरती दे उपर जिस तो बादो हिंदोस्तान चे नहीं आया उन्हें कैसी अजीं कौम बू बादशाहिये मा आयवद इस कौम दियां आदतां दे विच्चों बादशाहत दी बो आउंदी है कि कदी न कदी ये राज जरूर करने कि जिस कौम दे को ल इन्ना वड़ा हाँ उसला होए लोडी निहां दी होणना अदि शाह अबदाली नादर शाह दी मौत तो बाद एमद खानतौं अइमद शाह बनदा है हमलावर होके उनदा है मरट्यां दे हार होंदी है बहुत थामाते उस्दे दुरानमी सिक्षांदा काफी थामाते उपर मकाबला हुंदा है मोठपेडा हुंदियाने पहली मोठपेड था मैं तर ना एक होर बेंती करा कि सिख्खां दी जुद नी थी उन्हों समझना किना जरूरी है एथे था डे नूर दी सरांदे कोल नौाब कपूर सिंग बैठे ने सरदार चड़ सिंग बैठे ने सरदार जसा सिंग अलू वालिया बैठे ने अजिते सरायमान तका केंदे नूर दी सना इदे कोलो बैठे ने ते इनना तो तिन को दूर नादर शादा केम पै ते आपस दे विच्चे सिंग सरदार विचार कर दे ने सरदार जसा सिंग आलू वालिया सरदार चड़ सिंग ते सरदार मित सिंग डले वालिया केंदे ने हमला करिये अबदाली ते सिंग बड़े थोड़े ने हमला करिये अबदाली ते उपर ते सरदार चड़ सिंग ते नवाब कपूर सिंग केंदे ने कि इने अब दाली साड़े ते हमलावर हो के नहीं आया है। उटा सिद्धा एस वरी लाटन जा रहा है। दिल्ली दरबार दे मुगलां देनाल। अब दाली ने साड़े जड़े हाथ सी औज नादर्शा वेख चुके है। अबदाली ने साड़े दे एस हमले जे हाथ नी चुकना उन्हें साड़े ना इत्थे नई अटकना ओ सिद्धा उत्थे जावेगा जित्धे ओधी जांग होनी है जिस जांग दी अवाई मीर मनूदे पिता कमरूदी मीर आतश ने की दी कि इंदा ओधा उत्थे जावेगा ते सरदार पता की कि इंदे ने कि इंदे जे ओ लड़ाई एम दे शाअबदाली जित गया ते लड़ाई दा दुज्जा मिदान जड़ा पंजाब बढ़ना है जे असी आज इतना लाड़दा मांगे ते सानु एदे जंगी थे आरादा ते जुद्ध नीती दा पता लग जावेगा क्योंकि अगली लड़ाई सानु लड़नी पे मिले है ते सानु दुश्मन दे टंगा दा पता होना चाहिए अहोन जड़ी कटना वापरी मैं ओधी अबदाली तो पहलना बेंती करता हूँ दुश्मन दी नीती ते टंगा दा पता होना चाहिए सिंगू बार्डर दे पर कटना वापरी जेस दा कतल होया ब्यदबी दे दोश दे विच तुसी अठारवी सदी तो वेख लो हकूमता जदों किसे संगर्ष दे विच किसे का टगिंटी कौम यतनुख खतम करना होंदा है जेड़े उदे मूरेने एमे दे ही चुने जांदे हमेशा एमे दे चुने जांदे जेसे वेले मसारंगड दरबार साथ चाहिए थे मसारंगड किसे राइल फैमली दे विच्चों सी असी मसा रंगड देपर दो दो शलोंने हैं ये दर्बार साब देवी ची शराब मां पीती हैं हुका पीता कंज्रियान ने चाहिए उस वेले अब्दुर्जाक वर के मुस्लमान जर्रैल जीन देशी अब्दुर्समाद खान वर के जीन देशी क्यों क्योंके इसलाम वी शराब पींड दी वरोता करदा है चंगा मुस्लमान शराब नुशी नहीं करदा उन्ना ने मिड्याले पींड़दा चाहधरी बसा जिसदा नाम मसाहुदी नसी क्यों चुणिया क्योंके पता सी जान देने जेड़े किसे ना किसे कमजोरी दा शिकार हों देने इस गाल नो बड़ा समझना जरूरी है मैं हकूमत दी नीतियां दी गाल कर रहे हैं के सेख अबदाली दे नाल बेशक अबदाली नहीं लड़ना चूंदा पर सेख एथे जान बुझ के हमला कर देने एक गोली नवाब कपूर सिंग दे भी लग दी है कादे करके क्योंके सानु पता लग जावे के जेकर अगली जंग पंजाब दी तरतीते लड़नी है ते उदे अथियार के में दे होनगे कोड़ सवार के में होनगे ओधी फाउज के में दी होईगी ओधी जुद नीति के में दी होईगी ऐस गालनों समझन दे वास दिया हून जो तो एहमद शाह अबदाली कोपर हीड़ेदे मदां दे फची सिंगा लड़ा है ते ओ जुद नीती नू वेख के जड़े शब्द केंदा है ओदा अगो व्याख्या करदा डाक्टर हरी राम गुपता लेखदा है केंदा सिख तोर रहे सी ते लाड़रे सी तोर रहे सी ते केंदा एंज लागदा सी के जे में एक चालरे आकिला होए ते ओस नू पंजाबी अनवाद कराने के आए के जेस तरह कुकड़ी अपने छोटे छोटे चूचे आनू अपने खंबा हेट लाएके अग्गे वाद दिया उसे तरह जड़े सिखांदे दाल सी बच्चेयानों ते बज़र्गानों बच्कार लाएके अग्गे बाद रहे सी शामा तक कुत्मा बमणियां तक एक कलूका रहुंदा रहा गिनती वाखवाख्या बाई ही यार तुलाए के पंजाह यार तक पर पंथ परकाश ने जड़ा एक टूक दे दिती है न ओथ उसी अंदाजा लालों के एक दिन देवचे शहादता के निया होन गिया उसने बड़े वधिया तरीके चे लिखिया है लोग कहें सिंग सब गया मारा बचियों पचास और खाप गयों सारा के पंजाह के मुड़ी सिंग बचे ने बाकी सारे एक दिन देवचे शहीद हो रहे ने ते साच जाने हो पंजाह हजार दी लाश दे उपर तो हड़ा गुरू का खाल सा अरदास की कर रहे है आज खाल सा खास पयोसत गुर के दरबार अरदास कीती जा रही है के तजे सपंथ कुमार गचाले अरदास कीती जा रही है के कंचन जड़ा सी न ओन रोल हो गया कुंदन बन गया खोट चड़गी है यह अरदास किती जा रही है अहमद शाह अब दाली समझ गया के होन इन्हा सिख्खानों इस तरह काब्बू ने किता जा सकता उसने नानू सिंग गरेवाल ते अब्दुल खान बक्षी नाम दे अपने दो सफीर मसंजर वकील सिख्खान दे कोल पे जे पेशकश होन असी कसानी संग अरश देच जेड़ी सिख्खी दी स्पिरिट है उनू समझिए होन पेशकश की है पेशकश है कि एमद शाअबदालीदा सनेहा लेके आएं हैं ओस सनेहा देन वाली ते रदे विच जेड़ा नानू सिंग गरेवाल है ओ राजा पते आले वाले राजे आला सिंग दी सहमती दे नाल आया है एक जड़ा सफीर है ओ एमद शाअबदालीदा अपने है पेशकश की है कि सिखो और सिखकेड़े ने अगे पांच जड़नाल बैठे ने जसा सिंग आलू वालिया जसा सिंग रामगडिया सरदार चड़त सिंग मिद सिंग डले वालिया ते सरदार तारा सिंग ये अगो सरदार बैठे ने पांच है पेशकष की है क्यों लड़ देओ क्यों मर देओ यह सानों किया जा रहे है न संगर्श क्यों कर देओ सारे हिंदोस्तान दे लोकां दी जरायदा मसला मध़, परदेश, दुझत, ज़चो पबाइटे पंजाब क्यों लड़ रहे है हला तुदों वी होने क्यों लड़ देओ, क्यों जाना को होंदेओ, एथे राम देनाल जिंदगी जीओ, ओदे इवजाने देविच, तुसी शे मिने बाद शमाही फसल होंदी सी, शे मिने बाद एथ होंदी जेडियां रवायती फसलाओ दो हो चुकी हैं सी, कानक, बाजरा, जौं, गौारा, ते मक की, चोना बाद देविच होंद लगा है, जो मु किश्मीर चपहिलना होंदा सी, गुर्बानी परमल की बाद शबद होंदा, पंजाब देविच दो, चोना नहीं सी होंदा, बहुत काट सी, किसे खास अलाके जो होएता पता नी, ओस हमेदे से रोता जिज़िकर नहीं मिलता के तुसी छे महिने बाद, थोड़ा थोड़ा अपनी जरायत देविचो हिसा देदया करो, एमद शाह अबदाली नो, ते तुसी एते वधिया तरीके नाला, रह सक देओ, नवाबिया लह सक देओ, राज कर सक देओ, जे आजवर गा से खोएते सौधा किना सोखा, किना वध तो हड़े सिरांदे मोल नहीं पैनगे, तो हानू लुटिया नहीं जावेगा, इवस देविच, कोज मन बाजरा, ते कोज मन कानक देगे जान बचालो, सिखांदे जथे दर बैठे ने, सलाह किती आपर देज, मश्वरा किता, ते मश्वरा करन तो बाद पता के इस गलते प पहुंचे के आन दे के जान बचाउनी ता बड़ी सोखी है, पर समस्या आए है के आन लेना ता गुलामी दी निशानी है ना, आन देना ते प्रान लेने, अपनी जान बचाउनी, रोटी दे इवस दे विच, यह है ते गुलामी ना, जो दे रहे हुआंगे, ओ साड़ी खर आत नहीं होएगी, ओ सरी इसनों पेट करांगे, असी कोई दान नहीं दे रहे, असी अपनी जिंदगी ता मोलदे मांगे, यह ता फर गुलाम में दी जिंदगी होगी ना, जड़ी आन दे के जिंदगी लई गई, ते जिड़ा उनना सिंगा ने जवाब लेके पे जया, उस साड़ा सने हा, हुण अपने शाह, एमद शाह, अबदाली नो दे दे दे, जड़ाम लेर कोटले बैठा है, साड़े वल्लों शाह नो कह देना जाके, बिलांगे उसनों रण विच हाथ तेग उठा के, शर्ता लिखांगे, रत ना, खेबर कुल जाके, शाह न जड़ाने इतला ना करना थपवागे, गल है निया अनास दी, गल है निया, गालत है कि जेकर जमीर जीन दी रही, ते जमीन वाल भी किसे नों आखरी चुकुन दमांगे, अब अदाली छड़ के जेड़ा मर्जी आ जावे, पर जेकर अज जमीरां गिर्वी राख देती है, एमद शाह अब दाली देगे ते कदी भी अनक वाली जिंदगी नहीं जी सकांगे, ते ना आउन वाली या पीडिया नों अपने ते हास्ता सकांगे, तो दिता होया वकत मेरा सुमापत है जी, इनिया, बेंतिया, परवान, फते दिसान, इस्तिकार साहता अखना जी, वाहिगुर जी का खालसा, वाहिगुर जी की फत्व